Hello everyone, welcome to the Study Treat. तो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं कि इस सूबे के एक सौ चालीस से भी ज़्यादा छात्र कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। स्कूलों को बंद करने का आदेश आ चुका है। तो दोस्तों, साल दो हज़ार इक्कीस में पहली बार कोरोना संक्रमण के रिकॉर्ड तैंतीस हज़ार से अधिक मामले दर्ज किए गए हैं। इसी के साथ देश में कोरोना मरीजों की संख्या एक करोड़ चौदह लाख चौहत्तर हज़ार छः सौ पाँच हो गई है। पिछले चौबीस घंटे में इस जानलेवा संक्रमण से एक सौ बहत्तर लोगों की जान चली गई है। वहीं telangana में पिछले कुछ दिनों में एक सौ चालीस छात्रों और शिक्षकों की कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, जबकि जिला परिषद गर्ल्स हाई स्कूल मंचेरियन में सोमवार और मंगलवार को कोरोना के छप्पन मामले और telangana आवासीय बालिका विद्यालय बालनगर में कोरोना के अड़तीस मामले सामने आए हैं। कोविड नाइन्टीन के बढ़ते मामलों को मद्देनज़र रखते हुए राज्य में दूसरी बार स्कूलों को बंद करने पर विचार किया जा रहा है। यह बात बुधवार को मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने विधानसभा में कुछ सदस्यों द्वारा कोविड नाइन्टीन परिदृश्य पर उठाए गए सवालों के जवाब में कही। उन्होंने कहा कि मंचेरियन और अन्य जिलों में कोरोना महामारी की वर्तमान स्थिति पर समीक्षा की जा रही है। अधिकारियों ने हाल ही में कक्षा छह से दसवीं के लिए स्कूलों को फिर से खोल दिया, लेकिन बढ़ते मामलों को देखते हुए सरकार कक्षा आठवीं तक के स्कूलों को बंद करने की योजना फिर से बना रही है। महाराष्ट्र के विद्यालय और विश्वविद्यालयों को बंद करने का भी आदेश आने लगा है। राज्य में बुधवार को तेईस हजार एक सौ उनहत्तर नए मामले सामने आए हैं। वहीं नंदौर में स्थित आवासीय विद्यालय के इकतीस लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए। यह जानकारी देते हुए पालघर के डिप्टी कलेक्टर ने बताया कि स्कूल का छात्रावास सील कर दिया गया है। इसके साथ ही पालघर जिले में अगले आदेश तक सभी स्कूल, कॉलेज और हॉस्टल बंद करने का आदेश दे दिया गया है। तो दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं आपको नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you so much for watching.